लोग पूछते हैं, आखिर हम दर्शन पढ़े क्यों? हमारी कॉलेजेस में, हमारी यूनिवर्सिटीज़ में यही कहा जाता है कि अगर आपको कोई और सब्जेक्ट समझ में नहीं आ रहा तो आप दर्शन ले लीजिए, आप philosophy ले लीजिए। तो बच्चे मुझसे पूछते हैं कि आखिर हम philosophy ले क्यों, क्या है इस विषय में ऐसा? सक्सेस रेट ज़ीरो है, जॉब कहीं लगेगी नहीं, आखिर हम philosophy पढ़े क्यों? देखिए, philosophy is not a subject, philosophy कोई विषय नहीं है। पहली बात दिमाग में क्लियर रखिएगा। philosophy जीवन जीने का एक तरीका है और इस तरीके के लिए आपको कोई ये नहीं कहेगा कि आपको इसे पढ़ना ही चाहिए, कोई प्रेरित नहीं करेगा आपको इसके लिए। इसके लिए स्वयं प्रेरित होना पड़ता है। जैसा आपने आसमान में देखा होगा, आसमान में जब चांद चमकता है तो चांद प्रेरित होता है, किसी और से नहीं, अपने आप से प्रेरित होता है वो। उसी तरह philosophy है। अगर आपको लगता है कि मुझे मेरे जीवन में चमकना है, मुझे मेरे जीवन में प्रकाशित होना है, तो आपको दर्शन पढ़ना पड़ेगा। अब पढ़ने की बात अगर मैं करूं दर्शन को, तो दर्शन को पढ़ने का मतलब ये नहीं है कि आप दिन भर किताबों में घुसे रहें, दिन भर बस कुछ ढूंढते रहें। दर्शन किताबों से बाहर निकलने का नाम है। दर्शन पुस्तकों के अंदर छुपा हुआ कोई ज्ञान नहीं है। तो फिर दर्शन कहाँ है? दर्शन है जब आप अपने आप के अंदर देखते हैं, जब आप खुद को प्रकाशित कर लेंगे। दर्शन के लिए जलना पड़ता है, दर्शन के लिए खुद को जलाना पड़ता है, तब जाके प्रकाश फैलता है। तो जो लोग ये सोचते हैं कि दर्शन हम किस पुस्तकों से पढ़ लेंगे, हम यूनिवर्सिटीज से पढ़ लेंगे, तो वहाँ पर आपको philosophy नहीं मिलेगी। बड़ी-बड़ी लाइब्रेरियां बड़ी-बड़ी पुस्तकों से भरी हुई रही है, हजारों लेखकों की करोड़ों पुस्तकें वहां पर आज भी रखी हुई है, लेकिन वो केवल रखी हुई है। अगर आपको वास्तविक ज्ञान करना है तो पुस्तकों से बाहर निकलना सीखिए, क्योंकि आप दर्शन पढ़ते हैं। दर्शन पढ़ने के लिए आपको प्रकृति के पास जाना पड़ता है, पुस्तकों के मायाजाल से बाहर निकल के प्रकृति के पास जाना पड़ता है, वो दर्शन है। वहां से दर्शन समझ में आता है, वहां समझ में आता है क्या कल्पना है, क्या वास्तविकता है। तो जो लोग ये कहते हैं कि दर्शन पढ़कर करेंगे क्या, वो एक बात ध्यान रखिएगा, दर्शन किसी परिणाम के ऊपर निर्भर नहीं है कि अगर सफल हुए तो ही दर्शन पढ़ेंगे। दर्शन पढ़ना अपने आप में सबसे बड़ी सफलता है आपके जीवन की, ये ध्यान रखिएगा। क्योंकि जिसने दर्शन पढ़ा है, जिसने दर्शन जिया है, जिसने दर्शन देखा है, जिसने दर्शन महसूस किया है, उसके जीवन की रफ्तार, उसके जीवन की जब गति को आप देखेंगे तो आप खुद हतप्रभ हो जाएंगे, आप खुद कंफ्यूज हो जाएंगे कि आखिर इसके जीवन में इतनी सरलता, इतनी रफ्तार, इतना बैलेंस आखिर आया तो कहाँ से आया। ये दर्शन आपको देता है। बाकी सारे सब्जेक्ट आपको जीवन के अंदर छोटी-मोटी नौकरी दिलवा देंगे, लेकिन अगर आपको जीवन को जीना है, अगर आपको जीवन को समझना है, तो दर्शन का दामन आपको थामना पड़ेगा, दर्शन के पास आना पड़ेगा।